हेलो स्टूडेंट्स, आप लोग कैसे हैं? और I hope कि आप अपने फैमिली मेम्बर्स का भी अच्छे से ख्याल रख रहे हैं। तो आज हम बात करते हैं अपनी फ़ाइन आर्ट्स की हिस्ट्री की। जैसा कि मैंने पिछली क्लास में आपको बताया था कि दो मत थे, वैष्णव मत और शैव मत उत्पन्न हो गए थे। और बौद्ध धर्म की कालीन मैंने आपको संरचनाओं के बारे में बताया था तथा मौर्यकालीन संरचनाओं के बारे में बताया था। ये सब ईसा पूर्व की हम बातें अभी हमारी चल रही थी। तो बौद्ध जैन धर्म की जो सामाजिक आंदोलन जो एक तरीके से सनातन धर्म के प्रति अनिच्छा, अनादर का भाव उत्पन्न हो गया था, तो बौद्ध और जैन धर्म का अशोक, जिसमें कि बहुत बढ़ चढ़ के राजा ने साथ दिया था, भाग लिया था, प्रचार प्रसार में भी भाग लिया था, तो उसने जगह जगह स्तूप जो है सांची रांची में जैसे स्तूप बनाया है, सारनाथ में है, और ये आपका जो बहुत अच्छी उत्कृष्ट कला का उदाहरण उन्होंने दिया है। बहुत ही जो है हिस्सा जो है इन्होंने पूजा पाठ में की मूर्ति कला में जो है पूजा पाठ की भाव भंगिमाओं को प्रेरित किया है। तो इसमें हम देखते हैं मूर्ति कला का उत्कृष्ट उदाहरण जो है, जो हमारी अशोक की लाट है, ठीक है, वो हमें मिलती है देखने को। तो ये किसमें हमें मिलती है? ये हमारी हर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो मेन स्टैम्प है उसमें देखने को मिलती है। हमारा राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह है, देखने को मिलती है। इसके इसके अलावा हमें यक्ष यक्षिणी और पशुओं की विशाल मूर्तियाँ मिली हैं। अब ये हम देखते हैं कि ये किस तरीके की बनाई गई हैं। ये बहुत ही पतली संरचना की बनाई गई हैं और ये एक चट्टान को पत्थरों को काट काट के बनाई गई हैं। जैसे चट्टानों को काट के गुफाएँ बनाई जाती हैं, पत्थरों को काट के मूर्तियाँ बनाई गई हैं। तो इन मूर्तियों की बड़ी विशेषताएँ हैं कि ये इनकी शेप बहुत ही अच्छी है और पतली उनमें जैसे कमर पतली है और हाथ पतले हैं, तो इस तरीके से उनमें जो है शारीरिक संरचना, शारीरिक बनावट बड़ी अच्छी की गई है, ठीक है, उस समय के महत्व महत्वता को ध्यान में रखते हुए, ठीक है। उस समय यक्ष पूजा भी होती थी, इसका भी हमें प्रमाण मिलता है। तो बात करते हैं तो हम अगर स्तंभ शीर्ष धर्म धर्म चक्र का जो <clears throat> परिवर्तन माना जाता है तो उसमें मेन अशोक का बहुत बड़ा हाथ था। तो अशोक का हाथ होने के उपरांत अशोक ने ये देखिए अशोक की लाट है, इसमें चार सिंह है, ठीक है, दक्षिणावर्ती से कहते हैं, और हर दिशा के वैसे ये देखते हुए हैं। एक सिंह जो है वो पीछे है जिसका मुंह हमें सामने नहीं दिखाई देता है। अब इसकी कुछ विशेषताएं हैं वो हम इस प्रकार पढ़ते हैं। देखिए, मूलतः इसके पांच अवयव होते हैं और इसमें सबसे पहला जो स्तंभ जो है, जो कई पार्ट में जो टूट चुका है, जो इसके नीचे जिस पे ये खड़ा था, ठीक है।
अब इसके जो पैरों के नीचे है वह कमल घंटिका है, जो उस पर आधार है और एक ढोल है जिसमें चार पशु, ये चार पशु हैं सिंह के हैं और ये कुछ डिनोट करते हैं राजा की वीरता को। और सर्वोतली तरल धर्म चक्र है जो एक इसका बड़ा पहिया है, ये देखिए, ठीक है, इनमें दो पशु और बने हुए हैं, बैल बना हुआ है। और इस प्रकार से ये जो चक्र है यह भारत के तिरंगे झंडे में भी है, यह आपको ने देखा हुआ है। जो एक बड़ा पहिया है, इस समय ये टूटी हालत में है और संग्रहालय में संग्रहित है सारनाथ में। तो ये राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में भारत में अपनाया भी गया है। इसकी विशेषता आप देख ही रहे हैं कितना ये विशेष है और उत्कृष्ट है एकदम। अच्छा, उस समय जो ये होते थे, जितनी भी मूर्तियाँ होती थी, आजकल हम देखते हैं टू डायमेंशनल, थ्री डायमेंशनल, तो ये थ्री डायमेंशनल कही जाती थी, त्रि आयामी जिन्हें हम कहते हैं, त्रि आयामी मूर्तियाँ कही जाती थी। इनके हम देखने से ही पता चलता है, जैसे हम अपनी, अपने आप को देखें अगर, तो हमारी फ़ोटो भी त्रिआयामी ही कही जाएगी, ठीक है। तो हम थ्री डायमेंशनल हमारी पर्सनल जो है फ़ोटो अपने आप को अगर हम सजीव में देखें तो वो मानी जाएगी। तो ये भी टू डायमेंशनल, थ्री डायमेंशनल मूर्तियाँ जो थी वो उस समय बनाई गई थी। ये देखिए यक्षिणी की एक ही मूर्ति है, ये भी ईसा पूर्व, ये इसी कालीन है, समकालीन है। और ये यक्षिणी जो हाथ में लिए हुए है एक, तो ये झलने वाला जो राजा पे हवा वगैरह करते हैं वो है। तो देखिए किस तरीके से उसके बालों की वेशभूषा भी है और जो है अंगवस्त्र भी उसने धारण किया हुआ है अच्छा सा। तो ये इस तरीके से जो है बहुत उत्कृष्ट मगध के मगध में। और ये जो उदाहरण जो हमें मिलते हैं, जितनी भी पुराने शिलालेख मिलते हैं, ये हमारे मिलते हैं उत्तर प्रदेश के मथुरा में और आपके बिहार में, ठीक है, कौशाम्बी में, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं, मैं हमेशा आपके लिए एग्जाम्पल्स लेके आती हूँ फ़ाइन आर्ट्स के, जो कि आप फाइल में जैसे लगा सकते हैं या आपने लगाया है या बना सकते हैं, ठीक है। <clears throat> ये देखिए टेक्सटाइल डिज़ाइन है और ये भी फ़ाइन आर्ट्स का एक बहुत अच्छा उदाहरण है। ये स्टेंसिल है, स्टेंसिल का डिज़ाइन है, ये भी आप बनाते हैं, आपने कुछ बच्चों ने ही बनाया है फाइल्स में। और ये देखिए पेंसिल शेडिंग है, ये किस तरीके से बना के, ये भी फाइल में आप, मैंने आपसे कहा था तो आपने कई बच्चों ने अपनी अपनी शेडिंग बना के लगाई हुई है, तो ये बहुत ज़रूरी होती है, ठीक है, पेंसिल आर्ट। <clears throat> अब देखिए ये पेंसिल शेडिंग है, ये अच्छे से इसने बनाया हुआ है, देखिए कितनी सुंदरता से इसने शेड किया हुआ है, ठीक है। ये एक सीनरी है, आप इसे बना सकते हैं अगर नहीं बनाई है तो, और घर पे भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, और जहाँ पढ़ाने जाएंगे तो स्कूल में बच्चों से बनवाइए, ठीक है। सब बच्चे बनाते हैं बहुत खुश होके। ये देखिए इस, इस तरीके से ने कितनी खूबसूरती से पेंट किया हुआ है, पेड़ है और हट है, नदी बह रही, नदी में शेड किया हुआ है वाइट और लाइट ग्रीन से भी।
अभी देखिए अंगूर है, पेंसिल शेडिंग है, ड्राइंग, ये भी आती है आपकी किसमें, Fine Arts में आती है, ठीक है। तो इत, आज तक इतना ही, और अपना काम अच्छे से करते रहिएगा, अपनी फ़ाइल मेंटेन करिएगा, अपनी जो है History की जो नॉलेज है जो मैं बता रही हूँ उसे आप पेन डाउन करते रहिए, आपके काम आएगी, आगे कंपटीशन एग्जाम्स में भी काम आएगी, टीईटी में भी काम आएगी। तो इसको प्लीज़ प्लीज़ जो है नॉलेज को आप इसको पेन डाउन कर लीजिएगा, नोट्स बना लीजिएगा। मैं भले ही नहीं चेक करूँगी लेकिन ये आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगी, क्योंकि आगे मैं आपके लिए और भी आगे बुद्ध के बाद में जो जो शिलालेख मिले हैं उनके बारे में डिस्कस करूँगी। तो आगे की क्लास के लिए till then take care, bye.